नवस्का दर्श्रकमिद्र रोती थी कारेक्रम में फरीक और आपनू स्वागच नवस्का दर्श्रकमिद्र रोती थी कारेक्रम में फरीक और आपनू स्वाद करवाना चीए पुझ्य श्री भुपेंद्र भाई पंडिया के जेने पध्धाज लोको ओडखे छे कदाच नाम एक मात्रा परी छे ते वो धर्मुपदेशक छे खास कनी ने वजे सनातन भारतिय संस्कृती छे तेना रक्षन नू काम और साथे साथे प्रसार नू काम गरे छे आपनू स्व भारतिय संस्कृती ए मात्र भारत ना प्रदेश ने लाग्यू पड़ती न थी पर सनातन मुल्यो मनुष्य ना जीवन विकास ने माटे अने परमात्मा मा थी छुटो पड़ेलो अजीव जीवात्मा संसार मा आवे छे मनुष्य देह धारण करीने आवे छे तो ये वड़ी सनातन इटला माटे के नो कोई आरम भुना तो मनुष्य ना अस्थित्वनी शरुआत्थी ज आ विचारधारा आवी छे अने तेथी आपने ने सनातन संस्कृती कहिये छे पछी भारत प्रदेश पूरती मर्यादीत रही गई एक अधाच विश्वन दुरभाग्य छे पर एक नवी क्रांती जे थाई रही छे के समग्र विश्वने भारतिये विचारधारा प्रतिये सनातन वैदिक संस्कृती प्रतिये एक गजवनों आकर्शन उभू थायुछे चे आपना माटे बहुच गवरवनी घटना चे असनातन भारतिये संस्कृती मां अपने लागे छे करूं के जे प्रमाने खरेखर आटलों बहु मुल्य वार्सों सिलेक्टेड वन टो थ्री फूर आंगडी ना वेटे गणीश काई तेवा लोकोज आ संस्कृती ने बच्चावा माटे आ संस्कृती ना प्रसार माटे काम करे छे हुँ सीधो सवाल पूचू चूचू के जे कर आट अगरेशन दर्माने बीजा धर्म पूताना धर्मना प्रसार माटे जिटला एग्रेसिव चे क्यांक आपडे भारतिये संस्कृती ना रक्षा कतो प्रसार नू कार्य करना रा लोकों मा क्याक्या एगरेसिवनेस नी कमीचे डूँ फिल देफिल देफिनेटली भाई अग्रेसिवनेस अने फोकस नीपन कमी छे एनू कारण को छेला बसो अधिसो वरश्मा यहू थायू छे कि आपने मांटे धर्म ए मात्र फुर्सद नी प्रवृत्ती बनी गर छे इस बिकाम लीजर एक्टिविटी जारे बीजाने मांटे धर्म ए मिशन छे जितला लोको आपन धर्मनी शक्ति अने धर्मनी असर कारकता नी अनुभव सिद्ध विश्वास छे अने पूते जे पाम्या छे एमने लोको सुधी पहुंचाड़ भू छे ए जंखना ज्यां सुधी ना आवे त्यां सुधी जील उभू थातू नथी विजा धर्मों मां पैसा आपी ने करवा मां और चे बढ़ जबरी थी करवा मां वे खिन लल्कावीने करवा मां वे उगे धंकावीने ड़रावीने करवा भू बद्धिरी ते जारे आपने टॉलरंट प्रजा तरीके सहिश्णू प्रजा तरीके ए करता न थी हुँ मने लागे शके नहीं जरूरी प्रणा धी equity कार क आ देश मा जन्मे लो अने अग्र जन्म, अग्र जन्म में अटले केवल ब्राम्मन नहीं, पन जे बुद्धी थी ब्राम्मन छे, बुद्धी थी जन्या वहिदिक संस्कृति प्रत्ती आदर छे, एने विश्वना दरेक देश्यों मा जई अने दरेक ने पोतानो धर्म जे बुद्ध खेदिनी वात कहीं शेकाई देवांग भाई के तरमे इतले मात्रे हिंदू, मुस्लिम, सिख, हिसाई एज बन्यू छे, धर्म एन थी, धारना धर्म मित्या हू, धर्मो धार एते प्रजा, प्रजा ने धारन करना री जे शक्ती छे, ए धर्म छे, बहु साधी बाशा मकव तो भारत देश एने चलावा माटे काईदा जोई है, तो इंडियन पिनल कोड के कॉंस्टिट्यूशन, एविरी ते साखी मानो जाती ने धारन करवा माटे, जे कानुन जोई है, ए प्रथा, ए व्यवस्ता, ते धर्म आई जी, जे प्रमान आपे कितू के धर्म अनुभवती सिद्ध करेलू होए, ते व्यक्तियों जरूर थी, धर्म आप्रसार माटे जोर शोर्थी लागे छे, ए अग्रेसिवली लागे छे, ओके नव वाद करिए के जे प्रमान आपे कितू के धर्मनी शक्तीनी जान करी, धर्मनी शक्तीनी जान करी आप लोगो आपो परन्तु क्यांक कया एवा कारणों छे कि जे फ्लो पहला हतो खास करीने आवास सु संस्कृत शब्दों जे पना अपड़ों वार्सों छे तेना वीशनी वातों सांभडवा माटे जे प्रमाने क्यांक घोडापूर जे वाद रशियों सर जाता था अत्यारे क्यां कमी थे छे आपनारा वध्या छे अने मीडियम पन वध्यू छे मीडिया दी द्वारा पनस आज विचार पहुँचतो होई छे पर एना द्वारा एक थे जागरूती आवी छे देवांग भाई विश्व भर्मा मारो पोतानों नुभाव कवतो मुट्टी संख्या मा युवा पेढ़ी अने भणेलो गणेलो वर्ग हावे धार्मीक आयो जनो मा भाग लेतो थायो छे अध्यान शिविरू मा श्रवन अने आचरण पन करतो थायो छे अटले इंग्लेड मा कथा होई मारी के अमेरिका मा कथा होई तो त्यानी भणेली त्यानी जन्मेली अनि आपणी प्रजा जेने कदाच मात्रुबाशा गुजराती प्रत्य बहु जागरूती नथिया तो प्रश्णों पर थी मनेंनु लेवल समझाएचे क्या स्तर पर काम करी लीचे वांट टूनेटली आजनी युवापेडी ने जे वाइगिनानिक संदर्भमा आधुनिक शैली मां अने आचरन मूलत धर्म जो ये छे ए आपनारा लोको चाचे अने गणी वखते वी दुर्गतना सरजाई छे के पहली वखत के विजी वखत क्या गया होई अने छेतरा आया होई के एमना मन ने बुद्धी ने संतो शापी शक्यों प्राप्ता ना थायू होई इटले यूमन साइकलोजी प्रमाने टेंटूस जन्रलाइज के वात वदू आउँ छे अने पच्छी ये अने आपनों द्रण विश्वास चे के घणों मोटों वर्ग छे फेला करता वद्यों पांड जे आप फिल्पन करिया शो दर्श्रक में दरों गणिवधी अंतरंग वातों करी शे परन्तू समाई थाओ छे गविरामनों मार्केट ना चड़ा उतार कया शेर वेचवा कया शेर खरिदवा जानों शेर बजार आज अने आवतिकाल रोज सवारे आठ त्रिस कलागे विश्वास हजी पन आपने अनू भवपन थाए छे आप एक वेगनानिक अभी गम थी अने अत्यार नी खास करें ट्रेडिशनल वे थी जे कथा किवादी दी एमा क्या चेंजिस लावो तो जरूर थी अत्यानी जनरेशन ने जुई ये छे ती रीते तमें प्रेजंट करो तो कदाच क्या शोता गण मा क्यारे कमी नहीं आवे मर एक सीधो सवाल छे के गुजरात मा जो कथाकार गणवा मा आवे अगें वन टू थी फूर वर्स अबाउट नेक्स जनरेशन क्या गणया गाठा बेचार नाम सीवाए नवी जनरेशन मा थी जे ऑप्शन मलवा जुई है अत्वा तो एक भुपेंद्र भाई समय नी शरीर नी मरियादाओं ने ध्यानमा लई ने लाख लोकों ने श्रवन करावी शके पान करावी शके परन्तु आ संख्या मा जे नवी जनरेशन कदाच कथाकार तरीके जो वधे क्या के लेक ओफ अमेश ना देवांगा येक आप अपने समझी लिए के शिखर उपर संख्या उच्शिज रेवानी स्कंभी याAnn पाचेते कोई पन क्शेत्र मा हो इन राजकार नूक्षेत्र होई बिजनेस नूक्षे कि नूक्षेत्र होई स्पोर्ट्स नुक्षेत्र होई के धर्मनुक्षेत्र होई करण के एवरेश्ट सर करा ओड़ो दरती जो मानस नज होई शके तो ए संख्या उचीज रह शे पण ए संख्या बिजा अनेकने एवरेश्ट तरफ खेची लाऊ शे अने बू नम्रता पुर्वक कई शकों के व्यास परंपरानी जे कथा छे के विशह ने वफादार रही शेली रसाल होई पन केवल लोकर अंजन नी प्रवृत्ति मान न उत्री पड़ता श्रोतानू कल्यान थाए एवी रितनी वाद करवा वाड़ा लोको अत्यांत ओछा छे पुझे डोंगरेजी महाराज जमना प्रत्यमने अत्यांत आदर छे पुझे कृष्ण शंकर्शास्ति जी आवा विद्वानों आ काम खुब सरकारक्ता थी करिऊ पन छिल्ला बे दाइ जन उपर जहूं सीधो आवानों तो मारों नेक्स क्वेशन आ जातों के जे प्रमाने कथा मां खरेखर भक्ती रसनी साथे साथे बीजा जे परीमानों उमेराता गया आप इमने जस्टीफाई करो छो आप इनने योग्या मानों छो खरा केवड संगीत प्रदान ता के केवड मनोरंजन नी प्रवृत्ती बनी जाए के लोकरंजन नी प्रवृत्ती बनी जाए तो ए een कोईриг शेत्र मातय हानिकारक बनी जाए ऐसे कि अरथनाध्य जान के मानसने मजा अननद ना हो फो जो ये रसाल शैली होवी एक वाच्छ सिर्फ बहुद्धिक नहीं त्यां फक्त बुद्धी जीवी वातोज नहीं परन्तु सीधूज गड़े शीरा नीजें एक अनुभव आपने कहूं कोई पन मैसेज तमारे लोको सुधी पहुचाड़ वो होई परसी बहुद्धिकल मैसेज होई गामने के शहरने चुखू राखो आओ मैसेज होई तम्हें आखा गंमा लखहाय हो कि अच नहीं थाए बे महत्वनी वातों चे जेना द्वारा मैसेज नी असर कारक्ता वधी जाए छे या तो एने संगीत साथ या पो अथवा तो एने हास्य साथ या पो हावे अब अब अनने परिमानोंने बहु सुन्दर ही ते चकास्वा माव्या नोपियो करवा अपिस कुछिंज बाकिना ज़े लोको को बाकिना जए लोको मात्रसंगीत प्रदानता मझ घा रहा है प्रतिक्षा करती होई भ्यास्पीट प्रतिक्षा करती होई लोको ना रदय नो प्रतिक्षा करता हुए ए यक्तित वो गिन्यान नी रिते संभाशन नी रिते अने मेसेज डिलीवर्टी प्रत्यायन कम्युनिकेशन नी रिते ये वो आकर्शक बनूज वही है अब एक क्यारे सही शके जारे तो हमारी पोतानी पासे सब्जेक्ट मेटर वाई महराष्ट्रना संतों केचे के वेदान्ताचा सार आमासी विचरावा इतरान नी वावा भार माथा वेदान्तनों शास्त्रनों सार शूँ छे ए अमने पूछो अमे ए जीविये छीए इतरान निवावा भार माथा बाकीना लोको तो माथे भार लेन फरे छे गोखेलू बोली शकातू नथी जीवेलू बोलाई छे अने हवे एक सुग्णे वर्गे वो चक्कस उभो थायो छे कि जे वक्तानी एना रदैनी उंडानने एनी अभिव्यक्तीनी सच्चाई ने तरत पार्खी जाई छे अने ए जयां जोवा मड़े छे त्यां गरश्रोताओनी उनप क्यारे रेती नथी एनू कारण अध्यात्मनी तरस ए प्रत्यक मानवीनों मुर्भूत अधिकार छे अने जयां सुद्य तरस छिपाई नहीं त्यां सुद्य ने स्वस्थता प्राप्त अधिकार अने ना माटे स्वच्छ जड कई सकाई रस्पान आप जेवा विद्वानों आपता रहा अचे ने तेनाच करने भुपेंद्र भाई गुरु नी वाद करिये तो शरुवात क्यारे करी भुपेंद्र भाई ये कथा करवानों ए पहलो पवित्र दिवस कयो हतो अने कई रीते शक्य बनियुक्त थेंक्यू आप प्रश्ण मने बहु गमें जयां जयां पुछाई छे गुरु तरीके नी वाद तो हुँ मारा दादी माने मारा गुरु तो वदे स्विकारू चु करनके बहुज नानी उम्मरे आ मारगनी प्रेणा अने उत्सा दादी माय आपया छे नानों अतो बे वरश दादी मा पासे नानकडा गाम मार आयो गुजरात ना सिंतपूर पासे ना सुंधिया गाम जी आने बाकी मारो जन्म भनतर बदू मुंबई मा थयो पन आ बे वरस मारा जीवन ना बहु मुल्यमान वर्शो छे एपचि हुँ दिवारी ना वेकेशन होय के उनाला नू वेकेशन होय त्यारे दादी मा पासे आओ तो जांसुरी दा सांभ़ू ने त्यांसुरी सुवू नहीं अने अने कथाओ मामे कृतक्निता पुर्वकावात नो स्विकार करें चे व्यास्पीट पर थी के दादी माई नान्पन माँ जे बीज वावी राखेला ये अत्यारे बदा उगी रहा छे अने नानियुम मारे दादी माना खोडा म बेसी ने जे वातो सांभ़ी ती ये अत्यारे गादी माना खोडा मा बेसी अने समाधने संभडावी रहो छू तो अमार्गनी प्रेणा दादी माई आपी एटलू कहेलू के बेटा ब्राह्मन नो शरीर छे तो ब्राह्मन ना शरीर ने दीपाव जे आपनू कारिया छे अप्रोच अने सिंथेटिकल अप्रोच रहो कोई पन वस्तु मात्र कहवाय चे पर सुविकारी लेव नहीं पने शर्वतों मुखी विचार करें ने बधी बाजू थी विचार करें एना सत्य अन्वेशन करें अने मात्र इंटेलेक्चिल एक्सरसाइज नहीं पन जीवनमा आचरण करी अने जे प्राप्त थाए ए समाधने आपूछू अप पहलो ए दिवस कर वहत हो जारे प्लथम वकत चवुद वरशनी उम्मर है ले एसे सिनू वेकेशन तो त्यारे में मुंबई मा माधोबाग नी अंदर गीताना बार्मा अध्याय पर प्रवाचन शरू करें कर दो दो तो वाइस प्रूब्लिक दिस्कूर्स कि अने तरह थी मानी नेत्या सुदिलिक भग चिल्थम दाइका थी आप प्रुति चाली ये छे एना पर पर पहला आठ वरस्नी उमर थी में बापुजी कर्मकांडी जोतीशी अले पपुजी नीशाधे पूजा मा जाओं सब्सक्राइब करें तो लोको कंटारता था उन्हें पाच्वाधी समझायों कि हुँ पहली उखत करूछी उपना लोको तो बसो उखत सामड़ी चुक्या चेलावती ने लिलावती लेमने मा कोई रस न थी तरे एक बाढ़ अवस्था मापने चैलेंज सरीके में उपाड़ी क कि आने इंट्रेस्टिंग बनावी शकाए और पच्छी हुं कोई वांचवानों मने पहले थी शोक तो केंग सारू वांची होई कोई सारो विचार होई काई सारू द्रश्टान्त होई ए सत्यनार नी कथा माँ वणी ले तो अने जना द्वारा लोकों ने आकर्शन था था भूपेंद्रभाई भागवत ग्यान यगया आटलावधाग आपे गदू त्रण लगभग दर्शका थी आप करिये रहा छो कयो प्रसंग खास करिने भूपेंद्र भाई ने कारन के अगिन आपे कितू के लीला वती ।कला हवती बिल्कुल भागवत पन एज आपनी जारे पन कथा चालती होई छे भुपेंद्र भाई ने कयो प्रसंग केवा मां सौथी वदू आनन्द आवे छे जैरे व्यास्पीट पर बेटाओ छो क्रुष्ण जन्मनी कथा क्यों मने खुब आनन्द आवतो होई छे रुक्मेणी विवानों प्रसंग पन मारों खुब प्रजे चे कानके एना द्वारा जे समाधने एक पावर्फुल मेसेज आपी शकाई छे कासकर न्यादनी युवा पेढ़ी ने अने कपी लाख्यान छे इ मने लागे छे कि मा कथा क्यों बहुज मने आनन्द आवे छे मा कांके एक एक कथा जने दस-दस वखत सामधी छे मना जा कथा चाली रही छे मने मुंबई थी एक टेक्ष में से जावे हो के गुरुजी में छिल्ला दस महिना मां बार वक्त आपनी भागवत कथा सामधी छे चतना आज एक था आने टीवी पर आवी रही छे लाइव तो के इतलो बदो मने आनन्द आवी रही छे के इतलो बदो नवु आमा मने प्राप्ता थाई छे के टीवी नी सामे थी उभात हमानू मन नती था तू एक वक्ता तरीके सत्यना शोधक तरीके अखुबज आनन्द प्रद अने संतोष प्रद मारा माटे बने के एकम सत तद विप्रा बहुदा वदनती एकत सत्यने किटली अलग-अलग अलग रीते कही शकाय छे अने आतो को खोदवा जेवी प्रवर्ती छे जिटला उंडे जराफ उटे छे अने सत्य विवीदरुपे प्रगट थतु रहे छे जरी ते भगवान श्री कृष्णे गीता मा कई हूँ के दिने दिने संभवामी युगे-युगे नने नुतन अर्थो ठाथा जिए रोकिश दर्श्रेक नितरो बेलकुल रस्प्रद तबक कामा वाद च फर येकवार स्वागत चापनू कारेकरम बती धीमा एक नानकडा विरामबाद वात करेया शापड़े पूजी अबुपेंद्र भाई पंडिया साथ बुपिद्र भाई वात करी के आपने खुबज मजा आवे छे खासकरी ने करश्न जन्मानों प्रसंग होए एक बेप्रसंग आपे बढ़ गिदा तुलसी विवानों प्रसंग गिदा मिडिया नो रोल आपे कि दू के जे भाई आपने फोन करेयो वर्ष मां 10 वकद आपने खासकरी ने अपनी सांबड़ी जोई खुबज आनन्थ हो साउथी वधू वकद आटला वकद ती सांबड़ता आता जोता आता साउथी आनन्थ हो मीडिया ओल्वेस क्रिटीसाइज थ समाज मां जेपन बदियों नी वात आवे छे त्यारे मीडिया ने क्रिटीसाइज करो मा आवे छे अध्यारे लगपग कथाकारो एज मीडियानों सहारो लेता हो छे आज कथाकारो वर्षों पहला पर कदाच 5-7 वर्ष पहला जियारे आटलू डैवलोप मीडियानों तू त्यारे आज व्यासपीट पर थी अत्वा तो अलग-अलग जग्या एती केवा मा आवत वतू टीवी जोहनू बंद करो कारण के त्यां थी कदाच युवापेटी कलाकार अने कथाकार इतले हूं तमने एक मीडियाना प्रतिनी थी तरीके तमने हूं मारा सहधर्मी गणुछू निंदा करवान तो प्रश्ना आउतोज न थी पर सहधर्मी होवाने नाते चिंतन अवश्य करूँ जोहिए कबूल करवी आपड़े के मीडिया मा मुट्टे व अने समाधनी नकारात्मकता ने बारामार कितला ही पत्रकार मित्रो खुग प्रेम भरया संबंधो छे अने नमने आनन्द छे वेठा वेजार हूं को के बे भाईयों पचास वरस सुरी जो साथे रया हुए तो ये न्यूस न थी बनता पन एक बे भाईयों जगडे तो ये न कार्तीमा जगड़ो था तो ये चापा मा अवश्य आवेश है ए नंकारात्मकत अभिगम अपणे आपी ने पामवाशू हमां पणилиये तो लोकों स्यारे वाद करूं त्यारे कि के आज बद्धू तो चापा मा आवए चे आने मीडियानी साथे जारे वाद करूं है आपतो अन्वेशक रितना क्षेत्र मां छो पन मात्र प्योर एंटर्टेंबंट नी वात मा करें तो पन के अमुग फिल्म ना क्षेत्र मां के टीवी सीरियलो जे मना चाली रही छे मित्रों छे अपना गणी वक्रते साथे कारेकरों मडवानू था यह मने अपना प्रत्यादर छे एर जे काम करें शेना वह गणियों के पुछू क्या भी नकारात्मक सीरियलो शामाटे बनाओ छो तर मने के गुरु जी सब पब्लिक यही चाहती है इसी को टीरपी ज्यादा मि मिडिया के छे के पब्लिक यह चाहती है सो सो कदा चाहिन शौट जो कंक्लूड करू तो दर्शक वे पोते हंस्वरुत्ती राखमानी जरूर छे चोकस पर एना करता आगल देवांग भयों कईश आपने के दर्शक हंस्वरुत्ती राखे नहीं राकी शके कानके और मिडिया मां आपने जो एक रिस्ट्रिक करी शो आपनी जातने के आपने शूँ आपवू छे समाधनू धे आपने मात्र आपनों माल वेचवो छे के साथे समाधनू परिवर्तन करूँ छे जागरुती आपनामा पन होई यह आती आवश्यक छे उपेदर भाई मेडिया नी सीदो आवे जो छू जे प्रमाने पॉलिटिक्स अत्यारे जे प्रमाने इंडियन पॉलिटिक्स से राजकारण ने पन घणी वक्षत निशान बनावता होई छे जे पन विद्वान हो छे तेवो पूताना प्रवेचनों मां क्यारे पन मीडिया समक्स्पन तेवो बोलता हो छे के पॉलिटिक्स मां क्याक गंद की प्रवेशी छे ने इटली हदे प्रवेशी गई छे के तेने हवे व्यास पीट पर थी जे प्रमाने सारा बोल वचन लोको सुधी पॉँचे तेना थी क्याक राजानों जे धर्म होई छे व्यास पीटनों पन एक धर्म छे क्याक जरूर शे करी इजट सो कस पंड एम एकज भयस्थान रहे उचे देवांग भाई के मैनीपिलेशन नी बाबत मां राज काराणी हमेशा धर्मगुरु करता होश्यार होवानों जो कोई धर्मगुरु इनो हाथों बनी जाए तो बुटू भयस्थान छे आँ आँ तो हाथों बनवानी जबात करूँ तो क्या क्यों लागे शे खरू के खरेखर धर्मगुरु है राजा ने सहला आपी ने राजा ने सारा कारियो तरफ दोरवाजु ये एनी जग्याए अत्यारे क्याक उल्टू थाई रहूँ छे राजा धर्मगुरु होनों सहारो लईने धारे ते काम करा उता होई छे कि ये खरू के चत्तु रही क्यां छे अने तेथी क्यू पड़े के वह तो बचेना करता आपने मौन रही है एटलिस्ट आपने दुरूपयोग तो न थाए आपने जे बोली रहा चेने दुरूपयोग न थाए एल्ला माटे मौनम परम्भूशनु जब पूर्ण सावधानी होई अने तो तम इस प्रश्टताथी बात करी शको परन क्या केविरीते बढ़लाई जतु होई छे आपने खबर पड़ती नथी इवा संजोगों मां मौन ए विद्वान नूँ भूशन बनी जाए शाव विग्णान अने धर्मनी टक्कर लांबा समय थी चालती आवे शाव विग्णान धर्म मां कदाच स्विकार आई छे अमू कहूं शे परन्तु महद आउं शे महद आउं शे जारे पर धार्मिक तानी कोई पन एना करता प्रपर को के ट्रेडिशनल रूल्स चे जे तेने क्लियर कट चैलेंज करतू है छे विग्णान आप साइंस टुडेंट पन साथे धर्म ग्याननू पन आप काम कर रहा है छो कई रीते विग्णान ने धर्म एक बीजाने मदल रूप थे शके मारी द्रश्टी ये विग्णान ने धर्म एक बीजाना परीपूरक चे क्यारे विरोधी अताद नहीं सनातन वेदिक संस्कृतिनी वाद करू हाँ पास्च्यात्य धर्मों माई हू रहू छे के धर्मनी सत्ताई विग्णान ने पड़कारी उचे ने वैग्णानी कोई धर् पर भारतिय संस्कृतिना जे फिलोसोफर्स छे श्रिमदाध्य शंकराचार जी तो स्पष्ट कहें छे के वेद पड़ेम कहता हाँ छे के अगनी ठंडो छे तुम स्विकार करवा तैयार न थी करनके मारो अनुभवयम कहें चे के अगनी गरम छे विग्णानिकता जे भारति संस्कृति मां छे हुँ विश्व भर्मा डंके की चोट सनातन संस्कृति नो प्रचार करू छो एतला माटे के हुँ मुलभूत रीते विग्णानिक छो अनुभविग्णानिक दरेक कसोटी मने हिंदू धर्मा जे पॉपिलरली आपने उड़क हिये चिये पर सनातन धर्मा म लुटतर देखायो चे अने तेथी मने हम लागे चे के विग्णानिक सत्यों नी परीपूरक ता जरी ते धर्मा मा मड़े चे अजे गीताना सिद्दान तो जो तमें उपनीश्रणना सिद्दान तो जो कोई विग्णानिक नी ताकात ना थी क्याने चैलेंज करी शके आई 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 वच्छे का सवाल पूछाओ मागिश्पूगिनर भाई के जे प्रमाने भारतिय सनातन भारतिय संस्कूरूती उपर प्राहर होती रहाई जे छिल्ला किटला ही समय थी वर्षो पहला नहीं वाद करिये तो क्या कमोगल हो ये करिया क्या कंग्रेज हो य भाराज भारतिय सनातन भारतिय संस्क्रूत यूपर प्राहर दाई जैस पश्ट पने को राम सेतू सपश्ट पने भगवान शरी राम ने बिल्कूल एक चरीत्र हिन व्यक्ती तरीके ज्यारे एस्टाब्लिश करो मावे खुल्ले आम बुलो मावे छे आवा समय मैं अपना वानी स्वातंत्रे नूँ एक शरम जनक घटना छे कॉंस्टिटिशन ना आर्टिकल फोर्टीन ना अटलो दुरूपियों कदाच क्या रही नोतों थायो और अगें वोट बेंक माटे आतो एक वरस जुनी वाद थे राम सेतू तो मैं आर्केलोजिकल पुरावा आपया छे के राम आजे जेम हूं अने तमया पुर्थवी पर फरीये छी एविरी ते एक जमानमा राम अने कुष्णा फरी रहा था तो मैं गणी जग्याए कह हूं छे के राम सेतू छे के नहीं विरस्य भूशनम। जे प्रमाने हिंदु सानातन संस्क्रूती प्रमाने हिंदु धर्माम आस्था राखनार लोकों ने वर्शो farmers थी धर्मखेला माटे में जे लोकों कार्य संस्कूरूती ने प्रत्यक व्यक्ति आपना शाश्वत मुल्यों नो पहलो तो अभ्यास करवो पड़ शे विजू एना उपर चिंतन करवो पड़ शे तो आचरन करी अने जे उपलब्धी थाए ये विजा साथे वहच्वानी तयारी राखवी पड़ शे अने आ करी शूं तो आपनी जे चीन संस्क्रूती छे पर आजना युगम अपने इतली उपयूपत छे येनों लाब आपनने था शे अने विश्व भर्मा सवने पहुंचारी शक्किशू अने दुनिया आउनारी पेड़ी माटे एक सुन्दर स्थान आपने बनावी शक्किशू तो दर्शक मिद्रों आहत झाल